राकेश जो है, मैं उनको टिकैत नहीं बोलता, राकेश बलियान जो है, अगर उसको यूपी के अंदर इतना बुरा एटमॉस्फेयर लग रहा है तो क्यों वो गिड़गिड़ा रहे हैं अगर एक बार योगी जी ने सख्त स्टेप उठाने की कोशिश कर रही है? और दूसरी बात, अभी उन्होंने रिसेंटली बोला है कि साहब योगी जो है ना, उनके कर्मकांड ऐसे हैं। अरे भैया, कौन से कर्मकांड योगी ने कर लिए जो खराब है, बता तो दीजिएगा। अरे राकेश, एक बात तो बता दे, क्यों तुम झूठ का प्रचंड रचते हो और सबको देश के खिलाफ भड़काते हो, देश की गवर्नमेंट के खिलाफ भड़काते हो? अगर पॉलिटिक्स ही करनी है तो यार ऑन फैक्ट्स करिएगा। ये जो किसान आंदोलन है, ये जो है ना, अगर आप इनको देखेंगे तो यहाँ सारे के सारे जो है ना, या तो लेफ्ट के जो है ना पार्टी के बड़े-बड़े योद्धा लोग बैठे हुए हैं, या Congress के योद्धा लोग बैठे हुए हैं, या आप पार्टी के योद्धा लोग बैठे हुए हैं, या सपा के योद्धा बैठे हुए हैं, and they are openly and from the background they are all supporting this, they are funding it. मैं S D Mithilesh, advocate from Delhi. ये जो किसान आंदोलन है, ये किसान आंदोलन नहीं है, it's a fraudulent आंदोलन। और मैं नहीं समझता ये किसानों के फेवर में है या किसानों के हित में है। अगर ये किसानों के अहित में होता तो ये जो राकेश टिकैत, ये गलत है, राकेश बलियान बोलना चाहिए। टिकैत एक पदवी है, एक ओहदा है जो सिर्फ नरेश बलियान को मिला हुआ है। और Rakesh can not use this surname Tikait because it is a status, ये एक ओहदा उनको दिया गया है प्रधानगिरी का, तो वो प्रधान नहीं है, प्रधान नरेश टिकैत हैं। तो अगर ये किसानों के हित में होता तो 11 मीटिंग जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इनके साथ करी है, उनमें कोई तो सोल्यूशन निकल के आता। इनसे कहा था पॉइंट टू पॉइंट आप आर्ग्यू करिएगा, and they failed to argue it point to point, because उनका एक ही मकसद था कि साहब we want nothing except withdrawal of all these three enactments. बताइए, डेमोक्रेटिक कंट्री है या हिटलरशाही है जहां कहते नहीं साहब हमें कुछ नहीं चाहिए, ये तीनों कानून वापिस होने चाहिए। अरे भैया, तीनों कानून तो वापिस करने को तैयार है, पर बता तो दीजिए इसमें क्या कमी है। जब आप कमी बताने को तैयार नहीं है, किसान इससे बड़े खुश हैं, सरकार को कोई प्रॉब्लम नहीं है इससे, स्टेट्स को कोई प्रॉब्लम नहीं है और किसानों को भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो साहब ये आप कौन सी बीच की ब्रीड निकल के आ गए हैं कि सारी प्रॉब्लम आपके लिए क्रिएट हो गई है सर। और फिर कोविड के अंदर, जबकि वर्ल्ड की सबसे ज़्यादा इस सेंचुरी की महामारी रही है, उसमें आप लोगों को इकट्ठा कर रहे हैं बेचारों को, और यहाँ कोविड से इन्फेक्ट करके गांव में भेज रहे हैं, और जो बेचारे गांव के अंदर लोग मर रहे हैं किसान भाई, उनकी आपको कोई फिक्र नहीं है। आपसे पूछा गया, भैया जी ये बताओ आपके यहाँ कोविड के कितने केसेस हैं? कहते एक भी नहीं है। इससे बड़ा झूठ कौन कह सकता है? आप तो झूठ के दरिया हो, समुंदर हो, अगर मैं कहूं तो वो भी गलत नहीं है। आप कर क्या रहे हैं? किसानों को क्यों बेवकूफ बना रहे हैं? क्यों किसानों को नुकसान करा रहे हैं? और अगर मैं एक चीज कहूं तो वो भी शायद गलत नहीं होगा। 26 जनवरी को जब इन्होंने देश का झंडा फेंक करके एक पर्टिकुलर कम्युनिटी का खालिस्तानियों ने झंडा लगाया था, that was the most appropriate time. पूरा देश इस ये जो आंदोलन जीवी इसको कह लीजिएगा या खालिस्तानी जो मूवमेंट चला था उसके खिलाफ था, और मोदी सरकार को उस समय थोड़ी हिम्मत करके इनको पूरी तरह यहाँ से हटा देना चाहिए था। उन्होंने इसको अननेसेसरीली इतना लंबा खींचा, पता नहीं उनको कौन सी ऐसी पॉलिटिकल प्रॉब्लम रही हो कि वो इनके ऊपर हार्श एक्शन नहीं लेना चाहते हैं। मुझे बड़ा अफसोस है इस बात का, जब वो इनकी हित की बात करते हैं, उनको बेनिफिट देते हैं, सब कुछ देते हैं उनको, तो उनके खिलाफ अगर कोई गलत काम होता है तो उस पर क्यों नहीं एक्शन ले लेते? अगर ये 26 जनवरी को इलेक्शन हो गया होता तो शायद यूपी के अंदर पंजाब जो पंचायत की इलेक्शन थे वो कभी नहीं हारते योगी जी। उनका ये जो बुरा हाल हुआ ना, ये इसीलिए हुआ कि हम अननेसेसरली इनको हम लिंगर ऑन कर रहे हैं, लिंगर ऑन कर रहे हैं, लिंगर ऑन कर रहे हैं। भैया कब तक लिंगर ऑन करोगे? तो कहते हैं हम 2024 तक हैं। क्यों हैं? क्योंकि ये किसानों का आंदोलन नहीं है, ये एक अपोजिशन पार्टी का यूनाइटेड एफर्ट्स है जिसको एक प्लेटफॉर्म मिला हुआ है किसानों के नाम से, और इनका एक ही मकसद है किसी तरह से मोदी सरकार को बदनाम करें और 2024 तक इतना बदनाम कर दे, इतना बदनाम कर दे, इतना बदनाम कर दे कि वो दोबारा मुड़ करके गवर्नमेंट ना बना सके। मुझे समझ नहीं आ रहा इस छोटी सी बात को हमारी मोदी सरकार को समझने में कितना समय लगेगा और क्यों नहीं इनके खिलाफ सख्ती से पेश आते हैं। अरे जिसने वोट देनी वो वोट देगा ही देगा। जबकि मोदी ने जिस समय सेकंड टर्म में आए उन्होंने कितने ज़्यादा बेनिफिट्स इनको दिए थे, उस लेने के बावजूद भी इन्होंने बीजेपी को वोट नहीं दिया है। और उसके बाद मोदी जी एक ऐसे हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं जहां ही doesn't work on the basis of caste. Modi ने जितनी भी स्कीम आज तक अनाउंस करी वो सब uniformly applicable to all the citizen of the country, whether is a Muslim और हिंदू और क्रिश्चियन और सिख।
अरे अपोजिशन भी करिए, नो प्रॉब्लम, एक नहीं हजार बार अपोजिशन करिए, बट don't oppose और don't risk और don't strike the image of the country fraudulently, fake and fallaciously. आप तो मोदी को बदनाम करते करते आप देश को बदनाम करने पे तुल गए हैं। आप ये नहीं सोचते कि मोदी ने पाँच सालों में कितनी इमेज देश की बनाई है। और देखिए कोरोना में कितने देश जो है ना हमको मदद करने के लिए आए हैं, हमारी क्या गुडविल है। आपके यूएनओ में देख लीजिएगा, यूएन जनरल असेंबली में देख लीजिएगा, सिक्योरिटी काउंसिल में देख लीजिएगा, या जी सेवन की समिट उसमें देख लीजिएगा। आप, आप जो मस्जिद जो इमेज वो बना रहे हैं, आप उस इमेज को उखाड़ रहे हैं simply because you don't want to the Modi to be there as a PM. And Modi is the most efficient, most hard working and most sincere and most caring for the country. ऐसा पीएम हमें आज़ादी के बाद पहली बार मिला है। और कोई भी जो है ना, जो नेशनलिस्ट माइंड का आदमी होगा, सिटीजन ऑफ the country होगा, he will ever vote for the Modi and the BJP only, except those persons who are anti nationals, जिनको देश की परवाह नहीं है, उनका काम सिर्फ देश को तोड़ना है, टुकड़े टुकड़े करना है। तो let me come back to the किसान आंदोलन। ये जो किसान आंदोलन है, ये जो है ना, अगर आप इनको देखेंगे तो यहाँ सारे के सारे जो है ना, या तो लेफ्ट के जो है ना पार्टी के बड़े-बड़े योद्धा लोग बैठे हुए हैं, या Congress के योद्धा लोग बैठे हुए हैं, या आप पार्टी के योद्धा लोग बैठे हुए हैं, या सपा के योद्धा बैठे हुए हैं, and they are openly and from the background they are all supporting this, they are funding it. और तो और they are getting funding from the abroad. किनसे? पाकिस्तान से, चाइना से, कनाडा से। बताइए, जो आदमी हमारे दुश्मन के साथ मिलकर के और ऐसे अगर कोई प्रपंच करता है तो उससे ज्यादा देशद्रोही कौन है? अगर वाकई में ये जो है आपका राकेश जो है, मैं उनको टिकैत नहीं बोलता, राकेश बलियान जो है, अगर उसको यूपी के अंदर इतना बुरा एटमॉस्फेयर लग रहा है तो क्यों वो गिड़गिड़ा रहे हैं अगर एक बार योगी जी ने सख्त स्टेप उठाने की कोशिश कर रही है? और दूसरी बात, अभी उन्होंने रिसेंटली बोला है कि साहब योगी जो है ना, उनके कर्मकांड ऐसे हैं। अरे भैया, कौन से कर्मकांड योगी ने कर लिए जो खराब है, बता तो दीजिएगा। अगर योगी जी सबको बराबर एक निगाह से देखते हैं, किसी को दूसरी निगाह से नहीं देखते, तो क्या वो बुरे बन जाते हैं? अगर वो योगी जी वहां पर लॉ एंड ऑर्डर को प्रॉपरली इंप्लीमेंट करते हैं और इंश्योर करते हैं यहाँ पे किसी को भी किसी किस्म का डर या भय ना हो, तो क्या वो गलत करते हैं? अगर वो चाहते हैं कि यहाँ पर बच्चियाँ और लेडीज़ खुलकर घूम सके, उनको उनका किडनैपिंग का, उनके रेप का, उनके चीटिंग का, उनके ईव टीजिंग का कोई डर ना हो, तो क्या मोदी जी गलत हो गए हैं? अरे राकेश, एक बात तो बता दे, क्यों तुम झूठ का प्रचंड रचते हो और सबको देश के खिलाफ भड़काते हो, देश की गवर्नमेंट के खिलाफ भड़काते हो? अगर पॉलिटिक्स ही करनी है तो यार ऑन फैक्ट्स करिएगा। Let this politics be a constructive politics. और आपके जो अपोजिशन पार्टी होती है वो दो किस्म की होती है, तीन किस्म की बल्कि। एक तो वो है जो अपोजिशन करती है for the sake of opposition, दूसरी वो है साहब जो फैक्ट्स के ऊपर अपोजिशन करती है और कंस्ट्रक्टिव रोल प्ले करती है और देश को आगे ले जाने के लिए होती है, और तीसरी वो होती है जो कि बिना मतलब के सरकार को बदनाम करते करते देश को बदनाम करने पे तुली होती है। तो क्या आप ये चाहते हैं हमारी अपोजिशन ऐसी हो जो देश को बदनाम करे, देश को उन्नति के रास्ते छोड़ करके उसको अवनति के रास्ते पे ले जाए, उनको गिरावट के रास्ते पे लेके जाए? क्या वो चाहते हैं यहाँ पे महामारी इतनी ज़्यादा फैल जाए कि कंट्रोल ना कर सके देश? क्या वो चाहते हैं कि हमारे गरीब जो किसान हैं, जो आप देखिए मोर देन थ्री लैक्स जो किसान थे जिन्होंने आत्महत्या कर ली क्योंकि उनके पास खाने के लिए रोटी नहीं थी, पहनने के लिए कपड़ा नहीं था, पैरों में चप्पल नहीं थी। ये किसान रैली जो है वो किसके सपोर्ट में कर रहे हैं, कौन उनको फाइनेंस कर रहा है, ये बच्चे बच्चे को पता है। इसमें 80 टू 90 परसेंट जो इनके कंट्रीब्यूटर्स हैं, जो इनके पार्टिसिपेंट्स हैं, वो सारे वो आड़ती हैं जो बिहार से, यूपी से, बंगाल से, दाएं बाएं से चीज़ें लेके आते थे औने पौने दामों में उत्पाद को वहाँ से कृषि के, और यहाँ ला करके पंजाब में उसको डेढ़ गुना दुगने रेट पे बेचा करते थे, जबकि वो किसान नहीं थे और किसान का पूरा बेनिफिट भी लेते थे। क्योंकि पंजाब की सरकार जो थी वो इस बात को पूरी तरह से कंट्रोल नहीं कर पाई। और तो और पंजाब के अंदर भी कंट्रैक्ट जो फार्मिंग अलाउड था, जब पंजाब के अंदर कंट्रैक्ट फार्मिंग अलाउड था तो पंजाब के आड़ती कैसे कह सकते हैं साहब ये कंट्रैक्ट जो है आपने गलत किया है, कंट्रैक्ट फार्मिंग नहीं होनी चाहिए। किसी को ज़्यादा पैसे मिल रहे हैं तो why should the government stand it with them? अगर मैं किसान हूँ, मेरी फसल का एक जगह जा कर के मान लो पाँच हज़ार पर क्विंटल मिलता है, तो मैं सरकार को एमएसपी के थ्रू तीन हज़ार में क्यों बेचूं? अगर सरकार मुझको छूट देती है कि ठीक है पाँच हज़ार रुपये बाहर बेच दीजिएगा, तो I am grateful to the government. तो सरकार को प्रति जो आम किसान है वो तो बड़ा खुश है। और राकेश जी, ये जो आप ड्रामेबाजी रोज़ नई नई करते हैं, कभी आप जाके ममता बनर्जी से मिलते हैं, कभी जाकर केजरीवाल के जाके में बैठ जाते हैं उनके पहलू में, ये सब किस लिए बैठ रहे हैं? क्या ये किसानों को रिलीफ देंगे?
जो रिलीफ अगर सरकार से लेना है तो सरकार से रिलीफ मांगिए आप। आप बेकार में यहाँ बैठकर कोविड को बढ़ा रहे हैं और आपके जो ये फंक्शंस हैं इसमें तो, इसको तो मैं कहूँ रेप आंदोलन, तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। यहाँ पे कितनी लड़कियों का आपने रेप कर दिया, कभी आपने देखा है? और बताइए उनके खिलाफ क्या एक्शन लिया आपने? अब पुलिस वालों को पीट देते हैं, कभी कहते हैं जो वर्दी में नहीं था, गलतफहमी हो गई होगी। आप कोई पत्रकार जाता है, फोटो लेता है, उसको पीट पाट देते हैं, उसको मार देते हैं। अरे यार कुछ तो शर्म करो। क्या वो तुम्हारा अपना पर्सनल प्रॉपर्टी है क्या जहां आप आंदोलन कर रहे हैं? Anybody can go and see what is there. या आप कहिए कि हम देश के खिलाफ षड्यंत्र कर रहे हैं, हम नहीं चाहते या कोई पुलिस वाला आए या कोई सरकारी मुलाजिम आए वो हमें चेक करे। जब आप देशद्रोह के आप नहीं काम कर रहे हैं, आप कहते हैं हम तो किसानों के हित में काम कर रहे हैं, तो किसी को भी आ रहे आने दीजिएगा, आपको क्या इतराज है उसके अंदर? अगर पुलिस आती है, कुछ फोटोग्राफ लेती है, वो भी क्राइम ब्रांच की दिल्ली पुलिस आ रही है, आप उसको पीट रहे हो, लानत है। मैं कह रहा हूँ ऐसे आदमी को तो डूब के मर जाना चाहिए। और बेटर अगर आपको हिंदुस्तान इतना ही बुरा लगता है, अगर मोदी सरकार इतनी बुरी लगती है, आप छोड़ जाइएगा। जहां से आपको फंडिंग आ रही है, जो आपके पीछे है, बैकबोन के ऊपर है, जो आपको पंप करता है हर बार कि ऐसा करिए ऐसा करिए, आप उस देश में जाके रह लीजिएगा। आपको कनाडा प्यारा लगता है कनाडा में जाइएगा, चाइना प्यारा लगता है चाइना में जाइए, पाकिस्तान प्यारा पाकिस्तान में जाइए। आप किस लिए बैठे हैं यहाँ पर हिंदुस्तान में, ये तो बता दीजिएगा। किसानों के नाम लेते हैं, प्लेटफॉर्म आपने बना लिया और किसान के द्रो-, ए, के खिलाफ काम कर रहे हैं आप लोग। Shame on you. मैं तो कहता हूं सरकार को अभी भी मेरी गुजारिश है, हाथ जोड़ के मोदी सरकार से प्रार्थना है कि इसको जितनी जल्दी आप उठा देंगे उतना ही पॉलिटिकल गेन आपको मिलेगा। Otherwise they will be damaging this 2024 election and 22 election UP also. अगर किसी को ज़्यादा हम लोग मुंह लगाते हैं ना, वो हमें बाद में दुख बहुत देता है। मोदी सरकार ने उनको बहुत मुंह लगा लिया है। अब they don't deserve any sympathy, any relaxation from the government, either state or a central government, and strict action is required to be taken against them. और मुझे तो इस बात की बड़ी हैरानी है कि जब सुप्रीम कोर्ट ने इसको सुमोटो लिया था और एक कमेटी कंस्टिट्यूट की थी और कमेटी की रिपोर्ट ऑलरेडी सुप्रीम कोर्ट के पास आ रखी है, and that report is lying with the honourable Supreme Court since February 2021। और इतना टिपिकल इशू ये है, इतना इंपॉर्टेंट इशू ये है, इसे कोविड, इसे become a super spreader of Covid in this country. उसके बावजूद भी the matter is not being taken on urgent basis. और जबकि छोटे-छोटे मैटर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में, स्टेट को आपके हाई कोर्ट्स में इमीडिएटली ले लिए जाते हैं मेंशनिंग के ऊपर, why this such a serious matter is not being taken by the honourable Supreme Court urgent basis? और सभी लोग ये कह रहे हैं भैया वो जो हमने कमेटी बनाई थी वो कमेटी रिकमेंडेशन आई नहीं आई, आई है तो सुप्रीम कोर्ट ने इसके ऊपर क्या लिया? And everybody in this country is accountable, and the accountability differs from Person to person, post to post. Nobody can say the judiciary is above accountability. Even the Supreme Court or the High Court or the judiciary from the lowest to the highest is answerable either to themselves, either to the judiciary or to the government or to the public at least. Because our country is being ruled by the people, for the people and of the people. So judiciary should not think that is above the people. I understand कि principally the judiciary should not be swayed away by the public opinion, but when the public is uh, genuine, उनकी बात बिल्कुल ठीक है, तो उसको जुडिशरी को इंटरवीन करना चाहिए। अब देखिए इसी केस में सुप्रीम कोर्ट ने सुओ मोटो लेकअप किया था because it was a law and order problem in the country. जब उनको पता लग गया it has taken the case on suo motu basis, तो it should be heard on urgent basis as this evil जो ये न्यूसेंस क्रिएट हो रही है इसको वंस फॉर ऑल इसको डिस्पोज कर दिया जाना चाहिए and this people should be thrown out of this border area जहां ये कर रहे हैं, just like the person who were sitting on dharna in CAA और एनआरसी केसेस। तो मेरा यही गुजारिश है सुप्रीम कोर्ट से भी है और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से भी है कि इनके खिलाफ सख्त एक्शन होना चाहिए। अगर इनका राइट टू है, फ्रीडम ऑफ एक्शन है, राइट टू असेंबल है, राइट टू डेमोन्स्ट्रेशन है, तो पब्लिक का भी तो है। और आप अदर पार्ट भी देखिएगा, आज के ज़माने का जो किसान है कितना जेन्यून है, कितना सिंसियरली काम कर रहा है। आप यहाँ पर ये जो गाजीपुर की जाइए फ्रूट एंड वेजिटेबल मार्केट में हार्डली आपको 2% वेजिटेबल फ्रूट ऐसे मिलेंगे जिसके अंदर ऑक्सीटोसिन या और जैसे आपका कार्बाइड है या अदर इन्फेक्शियस जो है केमिकल्स नहीं होंगे। उसमें जो लेड आर्सेनिक वगैरह बाकी जो है वो तो 10 to 20 times than the admissible limit हैं। और ये राकेश टिकैत जी हैं, ये इन सिम्टम क्यों नहीं देखते, क्यों नहीं अपना घर सुधारते हैं? इनको सिर्फ सरकार से लेना आता है, अपनी जिम्मेदारी निभानी नहीं आती। They should do their duty first and be national and have regard to the government and the country, then they should make a demand and they should they do their work first. अगर आपको ये मेरा डिस्कशन अच्छा लगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब। मैं S D Bindlesh, advocate from Delhi. Thank you very much. धन्यवाद।